Hello students, welcome to M K H. So हमारा जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है उसी को हम कंटिन्यू करते हैं। सो, अब तक हमने क्या पढ़ा था कि ऑथर को एक जंक शॉप के अंदर रोल टॉप डेस्क मिलता है जो बहुत ही बुरी हालत में है, लेकिन क्योंकि रोल टॉप डेस्क बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं और ऑथर को एक ऐसा चाहिए भी था, तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं इसी को ले जा करके इसी को ठीक कर लेता हूँ। तो ऐसे में वो उसको घर पर लेके जाता है और घर पे ले जा करके वो क्या करता है, उसका जो रोल टॉप होता है उसको रिमूव कर देता है और उसके जो ड्रॉयर्स हैं उनको निकालने की कोशिश करता है। एक ड्रॉयर जो वो स्टक हो जाता है यानी अटक जाता है और उस ड्रॉयर में एक सीक्रेट लॉकर निकलता है। सीक्रेट लॉकर के अंदर एक कॉपर का ब्लैक बॉक्स निकलता है, ठीक है, और बॉक्स के अंदर एक लेटर निकलता है, ठीक है। लेकिन ऑथर को हालांकि वो पढ़ना तो नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी ऑथर की क्यूरियोसिटी जो है वो उसको पढ़ने को मजबूर कर देती है और वो लेटर को निकाल करके पढ़ने लग जाता है। अब जैसे ही लेटर को हमने थोड़ा सा पढ़ भी लिया था कि जैसे ही उसने लेटर को पढ़ना स्टार्ट किया तो उसे पता चला कि वो लेटर जिम ने भेजा था और जिम की वाइफ जो थी कॉनी उसको भेजा था, ठीक है। और जिम मैकफरसन एक स्टोरी के बारे में बता रहे थे उस दिन की जब वो अपने अपने ट्रेंचेस में थी, ट्रेंचेस में थे, बंकरों में थे, और जो है क्रिसमस डे उस दिन था और उनके जो दुश्मन सैनिक थे वो उनको जो है हैप्पी क्रिसमस पहले तो पुकार रहे थे, ठीक है। जब उन्होंने हैप्पी क्रिसमस पुकारा तो क्योंकि जिम मैकफरसन जो थे वहाँ पर एज ए ऑफिसर तैनात थे, तो उन्होंने अपने जो सोल्जर्स थे उनको कहा कि देखो कोई भी सर बाहर नहीं निकालेगा, हो सकता है ये दुश्मन सेना की चाल हो। लेकिन दुश्मन सैनिक जो थे यानी कि जर्मनी के जो सैनिक थे जिनको फ्रिच सोल्जर कहा गया है, तो वो सारे के सारे जब बाहर आ गए तो इधर जो इंग्लैंड के जो सोल्जर्स थे यानी कि जिम मैकफरसन के जो सोल्जर्स थे वो भी धीरे धीरे बाहर आ गए, ठीक है। तो जिम मैकफरसन ने जो है जिम मैकफरसन इस लेटर में लिखते हैं कि मुझे शायद उनको रोकना चाहिए था, लेकिन मेरे माइंड में ही नहीं आया कि तुम्हें नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद जो है हम जो है इस चैप्टर को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। But the truth is that it never even occur to me I should, यानी कि ये मेरे दिमाग में ही नहीं आया कि मुझे उनको रोकना चाहिए। ऑल अलोंग दियर लाइन, यानी कि उनकी जो सीमा थी, एंड आर्स हमारी जो सीमा थी, I could see man walking slowly toward one another, grey coats khaki coats meeting in the middle की हमारी सीमा से और उनकी सीमा से जो लोग हैं वो सीमाओं को पार करके आगे चल दिए थे नो मैंस लैंड के अंदर, और वो बीच में मिलने के, मिलने के लिए एक दूसरे की तरफ बढ़ रहे थे। तो ये कौन देख रहा था? जिम मैकफरसन देख रहे थे, ठीक है। तो एक्चुअल में क्या था कि वहाँ पे क्या था कि इधर तो जर्मनी की सेना थी, इधर इंग्लैंड की सेना थी। जर्मनी के जो सैनिक हैं उनको फ्रिच बोला गया है और इंग्लैंड के जो सैनिक हैं उन्हें टॉम बोला जाएगा, टॉमी बोला जाएगा, ठीक है। आगे सो, वहाँ पर क्या था कि दोनों की जो सीमाएं थी उनके बीच का जो एरिया था उसको नो मैंस लैंड घोषित किया गया था कि ना तो जर्मनी के सैनिक इधर आएंगे ना ही इंग्लैंड के सैनिक बीच में आएंगे, यानी कि नो मैंस लैंड था। वहाँ पर अगर कोई भी आदमी दिख गया तो दुश्मन सैनिक उसको शूट कर देंगे, ठीक है।
लेकिन अब क्या हो रहा था, उनकी सीमा पार करके सैनिक और हमारी सीमा पार करके सैनिक जो है वो एक दूसरे को बीच में मिलने के लिए जा रहे थे, क्योंकि वो क्रिसमस डे पर पार्टी करना चाहते थे, ठीक है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। यानी कि ग्रे कोट्स पहने हुए थे और खाकी कोट्स पहने थे दोनों सेनाओं ने। Meeting in the middle, middle में यानी कि बीच में जाकर के वो मिलना चाहते थे। And I was one of them, और मैं उन्हीं में से एक था। I was part of this, यानी कि मैं भी इसी का एक हिस्सा था। In the middle of the war, war यानी कि युद्ध, युद्ध के बिल्कुल बीच में वी वर मेकिंग पीस, हम जो है शांति स्थापित कर रहे थे। यानी कि दुश्मन सैनिक मिल करके जो है, जो है सेलिब्रेट कर रहे थे क्रिसमस डे को, तो इसका मतलब वो शांति स्थापित करने का प्रयास कर रहे थे एक दूसरे के साथ, ठीक है। You can not imagine dearest Connie, dearest Connie यानी कि प्रिय कोनी, तुम ये जो है कल्पना भी नहीं कर सकती। My feeling, मेरी भावना उस समय क्या रही होगी। As I looked into the eyes of Fritz officer, कि मैंने फ्रिच ऑफिसर की आंख में कैसे देखा, ठीक है, यानी कि जब वो फ्रिच ऑफिसर मुझसे मिला तो मैंने उसकी आंखों में कैसे देखा, किस टाइप से देखा, ये तुम कल्पना भी नहीं कर सकती। Who approached me hand out outstretched Hans Wolf, जो मेरे पास आया और मेरी तरफ हाथ बढ़ा करके बोला हैंस वॉल्फ। कि सिंपल सी बात है, जब भी हम किसी के साथ हाथ हाथ मिलाते हैं तो हम अपना नाम कहते हैं ना, कि जैसे मैं बोलूँ कि I am Ruby Singathia, तो हाथ बढ़ा करके उसने कहा Hans Wolf. He said gripping my hand warmly and holding it, मैंने भी हाथ बढ़ा दिया तो उसने मेरे हाथ को स्नेह से और प्यार से थामे रखा और बोला I am from Dusseldorf, मैं डसलडॉर्फ से हूँ। I play the cello in the orchestra, और मैं ऑर्केस्ट्रा के अंदर चेलो बजाता हूँ। हैप्पी क्रिसमस, और उसने क्या विश किया, हैप्पी क्रिसमस। अब उसका रिप्लाई करेगा Jim McPherson, Captain Jim McPherson, I replied, यानी कि वो कहते हैं कि मैंने भी कह दिया hello I am Jim, sorry Captain Jim McPherson. I replied, and a happy Christmas to you too. I am a school teacher from Dorset in the west of England. मैं पश्चिमी इंग्लैंड के अंदर डॉर्सेट जो शहर है उसके अंदर स्कूल टीचर हूँ। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Ah Dorset, he smiled, I know this place. यानी कि वो जर्मनी सैनिक जो था फ्रिच, यानी कि जो हैंस वॉल्फ था, वो कहता है कि अच्छा डोरसेट, मैं इस प्लेस को अच्छे से जानता हूँ। I know it very well, मैं इसको बहुत अच्छे से जानता हूँ। एंड वी टॉक्ड, और हमने बातें की। कॉनी, how we talked, तुम्हें पता है हमने कैसे बातें की। He spoke almost perfect English, यानी कि वो जर्मनी से था फिर भी वो परफेक्ट इंग्लिश बोलता था। But it turn out that he had never set foot in the Dorset, लेकिन बाद में ये पता चला कि उसने कभी डोरसेट में कदम नहीं रखा है। Never even been to England, कभी इंग्लैंड भी नहीं आया है। He Had learned all he knew of England from school and from reading books in English. उसने इंग्लैंड के बारे में और डोरसेट के बारे में जितना भी सीखा है वो इंग्लिश की बुक पढ़ करके या फिर स्कूल में इंग्लिश पढ़ करके ही सीखा है। यानी कि वो कभी इंग्लैंड में आया नहीं था, लेकिन वो इंग्लैंड के बारे में काफ़ी कुछ जानता था। His favourite writer was Thomas Hardy, यानी कि जो उसका फेवरेट राइटर था वो कौन था? थॉमसन हार्डी था। His favourite book Far from the Madding Crowd, यानी कि जो उसकी फेवरेट बुक थी वो क्या थी? Far from the Madding Crowd नाम की जो बुक है उसकी फेवरेट बुक थी। So out there is no man's land we talked, we talked of Bathsheba and Gabriel Oak and Sergeant Troy and Dorset, यानी कि ये जो कुछ प्लेसेस दिए गए हैं कि इन स्थानों के बारे में हमने काफ़ी सारी बातें की नो मैंस लैंड के अंदर जा कर के। ही हैड ए वाइफ, उसकी एक पत्नी थी, एंड वन सन, और एक बेटा था, born just six months ago, जिसका जन्म, अ, लगभग छः महीने पहले हुआ था। As I looked about me, यानी कि जैसे ही मैंने अपने चारों तरफ देखा, there were huddles of khaki and grey everywhere, वहाँ पर झुंड थे खाकी और ग्रे कोट्स पहने हुए, यानी कि बहुत सारे, अ, मेरे आसपास बहुत सारे सोल्जर्स थे, ठीक है। All over no man's land, no man's land में सब जगह अब मैन ही मैन दिखाई दे रहे थे, यानी कि सैनिक ही सैनिक दिखाई दे रहे थे। स्मोकिंग यानी कि कुछ धूम्रपान कर रहे थे, लाफिंग हँसते हुए, टॉकिंग बातें करते हुए, ड्रिंकिंग पीते हुए, ईटिंग खाते हुए, ठीक है, यानी कि सब जो लोग जो है वो एंजॉय कर रहे थे नो मैंस लैंड के अंदर। Hans Wolf and I shared what was left of your wonderful Christmas cake, कि तुम्हारे द्वारा भेजा गया तो क्रिसमस केक था जो बचा हुआ था, मैंने और हैंस वोल्फ ने उसको शेयर किया। Connie. He thought the marzipan was the best he had ever tasted. उसने सोचा, यानी कि वो भी ये मानता था कि ये जो मार्जीपेन था वो सबसे स्वादिष्ट मार्जीपेन था जो उसने अब तक चखा था। I agreed, मैं, अ, मैं भी इस चीज़ से सहमत हुआ। वी एग्रीड अबाउट एवरीथिंग, और हम दोनों हर एक बात पर सहमत हुए। And he was my enemy, हालाँकि वो मेरा दुश्मन था लेकिन फिर भी हम हर एक बात पर एग्री हुए, हर एक बात पर सहमत हुए। There never was a Christmas party like it Connie, इस तरह की क्रिसमस पार्टी मैंने आज तक कभी भी नहीं की थी। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, यानी कि सिंपल सी बात है, दुश्मन सैनिक तो हैं लेकिन है तो इंसान ना, और क्रिसमस डे के ऊपर वो दोनों ही मिले हैं। वो पहले सोचते थे कि शायद दुश्मन हमारे जैसे नहीं होंगे, दुश्मन जो है हमारे बारे में कुछ अलग सोचते होंगे या उनकी सोच अलग होगी, यानी कि हम एक साथ नहीं हो सकते, लेकिन वो एक साथ फिर भी मिले हैं। ये चीज़ आपको समझ में आ गई, ठीक है। और यही एक्सपीरियंस जो है, अ, जो कैप्टन जिम मैकफर्सन है वो अपनी वाइफ कॉनी के साथ शेयर कर रहे हैं, ठीक है।
Then someone I don't know who तभी किसी ने आ, मुझे पता नहीं किस आ, किसने ब्रॉट आउट ए फुटबॉल अचानक से एक फुटबॉल ले आया यानी कि अचानक से तभी कोई एक फुटबॉल ले आया मुझे नहीं पता कौन लाया। Great great coats were dumped in the piles piles का मतलब होता है ढेर यानी कि हमने जो कोट्स पहन रखे थे जो बड़े बड़े कोट्स पहन रखे थे ठंड से बचने के लिए dumped in the piles to make goal post यानी कि हमने सारे के सारे जो कोट थे अपने वो जो है उतार करके उसका ढेर लगा दिया ताकि गोल पोस्ट बनाया जा सके। यानी कि गोल पोस्ट बनाने के लिए जहाँ पर गोल होगा फुटबॉल का वो बनाने के लिए हमने एक बड़ा सारा ढेर बना लिया जो कपड़े हमने पहने थे उनके। And the next thing we knew it was Tommy against Fritz out in the middle of no man's land यानी कि नेक्स्ट जो हमने देखा वो क्या था कि टॉमी टॉमी किसको कहा गया जो इंग्लैंड के सैनिक है वो फ्रिच फ्रिच यानी कि जो जर्मनी के सैनिक है वो कहाँ पर थे? जो मैंस लैंड था उसके बीच में थे। Hans Wolf and I looked on and cheered यानी कि हमने ये देखा कि जो टॉमी और फ्रिच थे, यानी कि जो इंग्लैंड के सैनिक थे और जो जर्मनी के सैनिक थे, वो बीच में आ गए किसके लिए? फुटबॉल खेलने के लिए। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। Hans Wolf and I looked on यानी कि हमने भी मैच देखना शुरू कर दिया एंड चीयर्ड यानी कि उनका उत्साहवर्धन करना शुरू कर दिया। Clapping our hands and stepping our foots यानी कि हमने तालियाँ बजानी शुरू कर दी और पैर थपथपाने शुरू कर दिए। To keep out the cold as much as anything यानी कि ठंड को भगाने के लिए हमने भी तालियाँ और पैर थपथपाने शुरू कर दिए। There was a moment when I noticed our breaths mingling in the air between us तभी मैंने देखा कि क्योंकि सिंपल सी बात है कि जब ठंड होती है और हम जब सांस लेते हैं तो हमारी सांस से जो हवा बाहर निकलती है वो हमें दिखाई देती है, ठीक है? क्योंकि वो ठंड के कारण जमी हुई बाहर निकलती है, ठीक है? जिस वजह से वो दिखाई देती है। तो उसने कहा कि जब मैच चल रहा था तभी मैंने बीच में नोटिस किया कि मैं और हैंस वॉल जो थे वो आमने सामने थे और जो मैं बोल रहा था तो मेरी सांस जो थी वो हवा में घुल रही थी और उसकी भी सांस हवा में घुल रही थी तो ये उसने नोट किया। मिगलिंग मतलब घुलना, mingling in the air between us यानी कि हमारे बीच की जो हवा थी उसके अंदर हमारी सांस जा करके मिल रही थी। He saw it too and smiled उसने भी इसको देखा, यानी कि हैंस वॉल्फ ने भी इस चीज़ को नोट किया और मैंने भी इसको नोट किया। एंड स्माइल्ड वो स्माइल करने लगा। जिम मैकफर्सन वो अचानक से बोला, Jim McPherson he said after a while यानी कि वो कुछ समय के बाद बोला, Jim McPherson I think this is how we should resolve this war कि ये देखो, हमें इसी तरह से हमारे बीच का जो युद्ध है, उसे जो है उसका समाधान इसी तरीके से निकालना चाहिए। डिज़ोल्व यानी कि घोल देना चाहिए कि हमारे बीच का जो युद्ध है उसे ऐसे ही हवा में ख़त्म कर देना चाहिए, यानी कि हमें इस चीज़ का समाधान इसी तरह से निकालना चाहिए। ए फुटबॉल मैच यानी कि एक फुटबॉल मैच करा करके। No one dies in football match क्योंकि फुटबॉल मैच के अंदर कोई भी नहीं।
मरता है। नो चिल्ड्रन are orphaned, कोई भी बच्चा अनाथ नहीं होता है। नो वाइफ्स बिकम विडोज, कोई भी जो पत्नियां हैं वो विधवा नहीं होती। यानी कि सिंपल सी बात है कि जब हम हमारी जो है साँसें इस तरह से घुल रही थी तो उसको उसने भी नोटिस किया और थोड़ी देर के बाद वो बोला कि यही वो तरीका है कि हमें इसी तरीके से जो है हमारे बीच का जो वॉर है उसे ख़त्म करना चाहिए, यानी खेल खेल करके ख़त्म करना चाहिए, एक दूसरे की जानें लेकर के नहीं, ठीक है। तो फुटबॉल मैच यानी कि फुटबॉल मैच करा करके जो है जो जीता वही सिकंदर हो जाएगा, ठीक है। तो फुटबॉल मैच करा करके हमें जो है इस तरह से युद्ध करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जब मैच होता है तो मैच में ना तो कोई मरता है फुटबॉल मैच में, ना ही कोई बच्चा अनाथ होता है और ना ही कोई पत्नी जो है वो विडो होती है, यानी कि विधवा होती है, ठीक है। I would I I would prefer cricket, यानी कि जब तब जिम मैकफरसन कहते हैं कि मैं तो किसको प्रेफर करता हूँ, मैं तो क्रिकेट को प्रेफर करता हूँ, यानी कि मैं कहूँगा कि फुटबॉल मैच के बजाय युद्ध क्रिकेट मैच में होना चाहिए। I told him, मैंने उसे कहा, then we Tommies could be sure of winning probably, तब भी हम इंग्लैंड वाले ही उसमें जीतेंगे। We laughed at that and together we watched the game, हम जो है एक साथ हंसे और फिर वापस से गेम देखना शुरू कर दिया। यानी कि जो टॉमी है, यानी कि जो इंग्लैंड के सैनिक है, तो जिम मैकफरसन कह रहा है कि मैं क्रिकेट खेलना ज़्यादा पसंद करूँगा क्योंकि हम जो टॉमी है उसमें भी जीत जाएँगे, यानी कि हम फुटबॉल मैच में तो जीतेंगे ही जीतेंगे, हम क्रिकेट में भी जीत जाएँगे। और हमने जो है मैच देखना शुरू कर दिया। सैड टू से, लेकिन ये बहुत ही उदासी भरा है ये कहना, Connie Fritz won two goals to one, लेकिन कॉनी ये बहुत ही शर्मनाक है मेरे लिए कहना कि जो जर्मन सैनिक है वो हमसे जीत गए। हालाँकि मैं कह रहा था कि टॉमी जीतेंगे लेकिन फ्रिच जीत गए। Fritz won two goals to one, यानी कि वो दो गोल जो है उन्होंने एक्स्ट्रा कर दिए, दो गोल्स यानी कि एक के मुकाबले दो गोल से वो जीत गए। But as Hans Wolf generously said, लेकिन जो हैंस वोल्फ ने जो है तब कहा, our goal was wider than theirs, कि हमारा जो गोल था वो उनके गोल से ज़्यादा वाइडर था, ज़्यादा अच्छा था, ज़्यादा चौड़ा था। So it was not quite fair. तो तभी वो कहते हैं कि अच्छा नहीं है, एक्चुअल में टॉमी जीतने चाहिए थे लेकिन फ्रिज जीत गए क्योंकि फ्रिज ने ज़्यादा गोल किए थे, लेकिन जर, लेकिन जो इंग्लैंड वाले थे यानी कि जो टॉमी थे उन्होंने ज़्यादा अच्छे गोल किए थे, ठीक है। तो हालाँकि हैंस वॉल्फ ने तो कहा कि टॉमी को जिताओ लेकिन फ्रिज जो है जीत गए। The time came, यानी कि वो समय आ गया था, ऑल टू सुन, बहुत जल्द, when the game was finished, जब जो है गेम फिनिश हो गया था, द स्नैप्स यानी कि जो शराब थी, एंड the रम यानी कि जो दूसरी शराब थी, स्नैप्स एंड रम दोनों ही शराब है, ठीक है।
एट द सॉसेज यानी कि जो मसालेदार गोश्त था and long since run out यानी कि बहुत पहले से ही ख़त्म हो चुके थे, ठीक है, यानी कि गेम अब ख़त्म हुआ था, लेकिन जो गोश्त और शराब थे, वो तो बहुत पहले से ही ख़त्म हो गए थे। And we knew it was all over और हमें पता चल गया था कि अब सब ख़त्म होने वाला है, यानी कि हमें जो है वापस से एक दूसरे का दुश्मन बन करके अपनी सीमाओं पर तैनात होना लग, तैनात होना पड़ेगा। ठीक है। Wished Hans Wolf and told him I hoped he would see his family again soon यानी कि मैंने जो है हैंस वॉल्फ को दोबारा से विश कर दिया हैप्पी क्रिसमस और मैंने कहा कि मैं ऐसी आशा करता हूँ कि तुम वापस से अपनी फैमिली के पास जल्द ही जा पाओगे that the fighting would end and we could all go home यानी कि जो युद्ध है वो जल्दी से ख़त्म हो जाएगा और हम सारे के सारे घर पे चले जाएँगे। I think that it that is what every soldier want on both sides Hans Wolf said तभी हैंस वॉल्फ बोला कि शायद मैं भी ये मानता हूँ कि आ, मैं ये मानता हूँ कि दोनों तरंग तरफ़ के जो सैनिक हैं वो दोनों ही यही चाहते हैं कि युद्ध जल्दी से जल्दी ख़त्म हो जाए वो और वो अपने अपने घर जा सके। Take care Jim McPherson shall never forget this moment nor you और हैंस वॉल्फ क्या कहने लगा कि जिम मैकफर्सन टेक केयर यानी कि अपना ख्याल रखना। Shall never forget this moment मैं जो है इस पल को कभी नहीं भूलूँगा नॉर you यानी कि तुम्हें भी कभी नहीं भूलूँगा। He saluted and walked away यानी कि उसने मुझे सैल्यूट किया जिम मैकफर्सन को वो सैल्यूट करता है हैंस वॉल्फ और walked away from me slowly और वो धीरे धीरे उससे दूर जाने लगता है। अनविलिंगली यानी कि अनचाहे मन से वो उससे दूर जाने लगता है, क्योंकि दूर जाने का मन नहीं कर रहा है, फिर भी दूर जाने लगता है। I felt मुझे ये लगा कि शायद वो उदासी भरे मन से जा रहा है। He turn to wave just once वो जो है हाथ हिलाने के लिए एक बार मुड़ा and then become one of the hundreds of grey coats man drifting back towards their trenches और उन हज़ारों लोगों में मिल गया जो कि जो है जिन्होंने ग्रे कोट्स पहन रखे थे और जो अपने ट्रेंचेस अपने बंकरों की तरफ़ जा रहे थे। यानी कि एक बार जो है उसने मुड़ के हाई किया और फिर जो है वो उन लोगों में जा कर के मिल गया। That night back in our dugouts यानी कि उसी रात आ, हमारे जो डगआउट्स थे यानी कि जो खोदे हुए थे जहाँ पर हम छुपे हुए थे ठीक है? यानी कि that night back in our dugouts यानी कि जब हम डगआउट्स में छुपे हुए थे we heard them singing a carol carol का मतलब होता है क्रिसमस गीत क्रिसमस के जो क्रिसमस डे पर जो गीत गाए जाते हैं। तो वो कहते हैं कि जब हम अपने अपने बंकरों में अपने अपने स्थानों पर सुरक्षित थे तो हमने सुना कि जो जर्मनी के सैनिक है वो ज़ोर ज़ोर से क्रिसमस के गीत गा रहे हैं and singing it quietly beautifully और बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही खूबसूरती से वो गीत गा रहे हैं। It was Still Nacht Silent Night यानी कि ये जो गीत था वो था स्टिल नैच साइलेंट नाइट इस नाम का कोई गीत रहा होगा। आर बॉयज़ यानी कि हमारे जो जो सोल्जर्स थे, हमारे जो लड़के थे Give them a rousing rousing का मतलब होता है ऊँचे स्वर में कॉरस यानी कि समूह गान करना, ऊँचे स्वर में यानी कि सभी मिल करके ज़ोर ज़ोर से गाना कि हम भी जो है उनका साथ देने लगे या फिर हम भी जो है बहुत ज़ोर ज़ोर से गाने लगे ताकि उनको भी सुनाई दे हमारा गीत। ऑफ वाइल्ड शेफर्ड वॉच यानी कि हमारा जो गीत था वो था वाइल्ड शेफर्ड वॉच यानी कि ये गाने हैं। तो इस तरह के गाने वो भी गा रहे थे और हम भी गाने लग गए। We exchange carol from a while यानी कि हमने जो है एक दूसरे के गीत सुने, उन्होंने हमारे सुने, हमने उनके सुने। And then we all fell silent और तभी जो है हम थोड़े टाइम के बाद सभी साइलेंट हो गए। We had our time of peace and goodwill हमने जो है ये शांतिपूर्ण और भाईचारे के साथ जो है पूरा टाइम बिताया। A time I will treasure as long as I live ये जो टाइम था वो मेरे दिल में, मेरे मन मस्तिष्क में तब तक संजोया रखेगा जब तक मैं मर ना जाऊँ। यानी कि जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा तब तक ये जो ये जो मोमेंट है वो मेरे दिल में ज़िंदा रहेगा, ठीक है? डियरेस्ट कोनी, प्रिय Connie, by Christmas time next year यानी कि नेक्स्ट ईयर जब क्रिसमस आएगा this war will be nothing but a distance and terrible memory यानी कि जब अगले साल जब क्रिसमस आएगा तो ये वॉर वगैरह कुछ नहीं रहेगा, ये सिर्फ एक दुरुस्त और टेरिबल यानी कि भयानक, ये जो है एक भयानक याद बनकर रह जाएगा। I know from all that happen today how much both armies long for peace यानी कि I know for all that happen today यानी कि आज जो मैंने यहाँ पर होते हुए देखा, यानी कि जो हमारे साथ हुआ, उसके बाद मुझे पता चल गया कि दोनों आर्मीज़ आखिरकार चाहती तो शांति ही है। We shall be together again soon यानी कि uh, हम जो है वापस से इकट्ठे होंगे। I am sure of it यानी कि मैं ये पूरी तरह से श्योरली कह सकता हूँ कि क्योंकि दोनों आर्मीज जो है वो शांति ही तो चाह रही है ना, कोई युद्ध नहीं चाह रहा है। इसका मतलब ये है कि हम बहुत जल्द ही ये युद्ध बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा और हम बहुत जल्द जो है इकट्ठे होंगे, मैं इसके लिए श्योर हूँ, ठीक है। तो ये सेकेंड पार्ट था। अब थर्ड पार्ट जो है, क्योंकि लेटर पूरा ख़त्म हो चुका है, थर्ड पार्ट में हम देखेंगे कि जब ऑथर ने उस लेटर को पढ़ लिया तो उसके बाद वो क्या करेगा। लेकिन उससे पहले कॉम्प्रिहेंशन चेक के जो क्वेश्चंस हैं वो कर लेते हैं फटाफट से। चलिए फटाफट से जो क्वेश्चंस हैं वो कर लेते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, who had written the letter to whom and when, यानी कि लेटर किसने लिखा था और टू हुम यानी कि किसको लिखा था और कब लिखा था, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, किसने लिखा था? मिस्टर जिम मैकफर्सन ने लिखा था। किसको लिखा था? कॉनी यानी कि मिसेस जिम मैकफर्सन को लिखा था। और कब लिखा था? ट्वेंटी सिक्स दिसंबर 1914 में लिखा था। 1914 26 दिसंबर में लिखा था, ठीक है। तो चलिए फिर आप आंसर क्या लिख देंगे, Mister Jim Macpherson wrote this letter, यानी कि मिस्टर जिम मैकफर्सन ने ये लेटर लिखा था। He wrote it to his wife, उसने अपनी वाइफ को लिखा था मिसेस कॉनी मैकफर्सन, जिनका नाम क्या था, Mrs Connie Jim Macpherson. It was written on December twenty six nineteen fourteen, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब चलिए इसके सेकंड क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। Why was the letter written, what was the wonderful thing that had happened, यानी कि ये लेटर क्यों लिखा गया था और लेटर में वो कौन सी वंडरफुल थिंग थी जो वहाँ पर हैपन हुई थी। तो सिंपल सी बात है, लेटर क्यों लिखा गया था, क्योंकि वहाँ पर एक वंडरफुल चीज़ हैपन हुई थी, ठीक है। और वो चीज़ क्या थी कि दोनों सैनिक जो है मिल करके, अ, पीस और भाईचारे के साथ जो है, गुडविल के साथ जो है एक दूसरे के साथ क्रिसमस मनाने आए थे, ठीक है। तो आप कह देंगे, अब क्या लिखेंगे, the letter was written because something wonderful had happened. The wonderful thing was the Christmas party, football match and the exchange of carols of the fighting English and German soldiers on the no man's land. यानी कि वो अद्भुत घटना क्या थी, क्रिसमस पार्टी थी, फुटबॉल मैच था, कैरोल्स थे यानी क्रिसमस संगीत थे जो उन्होंने नो मैंस लैंड में, जहाँ पर कोई आदमी अलाउड नहीं होता है, वहाँ पर जाकर के किया था। तो ये एक अद्भुत चीज़ थी, ठीक है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, what jobs did Hans Wolf and Jim Macpherson have when they were not soldiers. तो सिंपल सी बात है कि हैंस वॉल्फ तो क्या करते थे, हैंस वॉल्फ तो क्या करते थे, ऑर्केस्ट्रा में चेलो बजाते थे, और ये क्या थे, डॉर्सेट में जो जिम थे वो क्या थे, डॉर्सेट के अंदर एक टीचर थे, ठीक है। तो आप कह देंगे when they were not soldiers Hans Wolf used to play cello in an orchestra and Jim Macpherson did the job of a school teacher in Dorset, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कहता है, had Hans Wolf ever been to Dorset, क्या हैंस वॉल्फ कभी डॉर्सेट आया था? Why did he say he knew it, उसने क्यों कहा कि वो डॉर्सेट को बहुत अच्छे तरीके से जानता है? तो आप कह देंगे कि डॉर्सेट तो वो नहीं आया था, लेकिन डॉर्सेट और इंग्लैंड के बारे में उसने अपनी इंग्लिश की बुक्स और स्कूल में जो है जब वो इंग्लिश पढ़ा करता था तब उसने सुना था, ठीक है। तो आप कह देंगे no, Hans Wolf had never been to Dorset, यानी कि वो डॉर्सेट शहर में कभी भी नहीं आया था। He said he knew it, उसने ये कहा कि वो इसको जानता है, because क्योंकि he had learned all from school and from reading books in English, क्योंकि ये सब उसने कहाँ पर सीखा था, स्कूल में, और इंग्लिश की बुक्स जो है उनको पढ़ करके जो है इसके बारे में जाना था, ठीक है। सो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, do you think Jim Macpherson come back from the war, how do you know this? कि क्या जिम, जिम मैकफर्सन जो है वो क्या युद्ध से वापस आ गया था? क्या आप सोचते हो कि क्या वो युद्ध से जिंदा वापस आ गया था? How do you know this तुम्हें ये कैसे पता चला कि अगर तुम कहते हो कि युद्ध से वापस आ गया था तो तुम्हें कैसे पता चला? और अगर आप कहते हो कि नहीं आया था तो आप कैसे कह सकते हो कि वो नहीं आया था? तो सिंपल सी बात है, वो क्या था? जिम्स लास्ट लेटर था, यानी जिम का लास्ट लेटर था। उस लेटर के बाद तो कोई नहीं आया, इसका मतलब जिम भी नहीं आया, ठीक है? तो आप कह दोगे I think Jim McPherson never come back मैं ये सोचता हूँ कि जिम मैकफर्सन शायद कभी वापस नहीं आए थे। फ्रॉम the war यानी कि युद्ध से। The author went to meet Mrs McPherson यानी कि अब जो है ऑथर आगे कहाँ जाएगा? मिसेज मैकफर्सन से मिलने जाएगा। The matron also told that Mrs McPherson had no family आगे जब वो उसकी जो प्रधान नर्स होगी, आगे की स्टोरी हालाँकि ये क्वेश्चन बाद में आना चाहिए था, इन्होंने पहले ही दे दिया। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन है कि यानी कि जब Jim McPherson sorry Mrs Jim McPherson जो है तो ऑथर मिसेस जिम मैकफर्सन से जब मिलने जाता है तो वो एक नर्सिंग होम में यानी कि हॉस्पिटल में होते हैं। सो, वहाँ पर जब वो उनकी नर्स से मिलते हैं तो नर्स कहती है कि इनकी कोई फैमिली नहीं है। तो ऑथर को पता चल गया कि फैमिली नहीं है इसका मतलब जिम साहब आए नहीं है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो होपफुली सारे के सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए। सेकंड पार्ट आपने अच्छे से पढ़ा। हालाँकि वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है तो हम यहाँ पर सेकंड पार्ट ही कंप्लीट कर पाएँगे। लेकिन इसी के साथ जो नेक्स्ट वीडियो है, आज ही हम जो है इसका थर्ड पार्ट भी कंप्लीट कर देंगे और चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर देंगे। ठीक है तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। तब तब तक के लिए all the best for your self studies.